Hello friends, welcome to DBS nursery! DBS nursery में आप सभी दूस्तों का हरडी कभी नंदन है आज हम बात करने जा रहे है सफेद माल्द य भी बिहार की सबसे फेमस मैंडो है आज मधर प्लांट की बात करने जा रहे हैं पौधे कैसे त्यार किये जाते हैं तियों जो देख रहे हैं यह सब grafted plant है जो अभी ready हो रहे हैं इसे ready होने में तीन महीने का time लगता है जिसमें दो मेंथ निकल चुके हैं एक मंथ और बच गया है और पौधा खड़ीते समय खास ध्यान रखना है grafting का ग्राफ्टिंग जो हो वो आम की गुठली के तीन इंची उपर हो इससे क्या होते हैं कि पौधे में जो आप फोटिलाइजर डालेंगे वो डाइरेक्ट मिलेगा जिससे पौधे का डेवलप बहुत ज्यादा होगा यह खास बात ध्यान रखना है और स्टार्टिंग में कोई भी प्लांट लगा है तो फोटिलाइजर डाले हमसे कम दो महनत के बाद ही फोटिलाइजर डाले डीवेस नडशरी ऐसा नडशरी है जिसमें सभी परकार के इंडोर आउट्डोर फ्लाइगरेंट फ्रोटिंग उपलब्द होते हैं नेक्ट वीडियो में हम नेक्ट इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद